हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान डॉक्टर समय समय पर अल्ट्रासाउंड करवाने की सलाह देते हैं ताकि आपके बच्चे के वज़न के बारे में, पानी वगैरह जो एक्स्ट्रा की जानकारियाँ हैं सारी उन्हें मिलती रहें और समय समय पर आपका इलाज अच्छे से होता रहे। लेकिन आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि रिपोर्ट में जो बच्चे का वज़न दिया रहता है, फीटल वेट दिया रहता है, क्या वो एकदम सही निकलता है? तो चलिए शुरू करते हैं। रिपोर्ट में आने वाला वज़न एक संभावित वज़न होता है, ना कि एकदम सही वज़न होता है। कुछ लोग सोचते हैं कि अगर इतना वज़न लिखा है तो इतना ही निकलता है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बेबी वज़न के साथ साथ प्लस माइनस में कुछ वज़न और भी दिया रहता है। जैसे अगर लिखा है एक हज़ार ग्राम प्लस माइनस एक सौ पचास ग्राम, तो इसका मतलब है कि बच्चा एक किलो यानी कि एक हज़ार ग्राम का है और साथ में प्लस माइनस सौ ग्राम ज़्यादा या कम भी है। लेकिन फिर भी ये पूरी तरह से सही नहीं होता है, क्योंकि ये होता है मशीन का अनुमान। लेकिन मैंने बहुत से लोगों पर और ख़ुद के बच्चों पर यह आजमाया है कि रिपोर्ट से लगभग 300 से लेकर 700 ग्राम तक वज़न कम ही निकलता है। भले ही रिपोर्ट में प्लस माइनस करके 100 या 200 ग्राम ज़्यादा वज़न लिखा हुआ है, लेकिन अंतर कुछ ज़्यादा ही होता है। जितना रिपोर्ट में वेट है उससे आप कम ही मान करके चलिए, उसी हिसाब से अपने ऊपर ध्यान दीजिए ताकि बच्चे का और भी ज़्यादा अच्छा वज़न बढ़ सके। कई बार क्या होता है कि बच्चे का वज़न पूरा उन्होंने देखा कि दो किलो है आखिरी तक, तो महिलाएँ सोचती हैं कि दो किलो ही होगा तब भी ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है, उससे कुछ कम ही निकल जाता है। तो इसलिए अगर ढाई किलो है तब आप समझ के चलिए कि आपके बच्चे का वज़न दो किलो के ऊपर है और ढाई किलो के बीच में है, यानी कि पूरी तरह से इसको परफेक्ट मान करके ना चलिए और अपना ध्यान दीजिए, खूब प्रोटीन युक्त चीज़ें खाइए जिससे बच्चे का वज़न खूब अच्छे से बढ़े। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें और ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.